जय महाकाल दोस्तों कैसे हैं आपको आसा करता हूँ भले चंगे होंगे मज़े में होंगे और यदि कोई तकलिफ भी है तो वो इन उपारां को करने से जाती रहेगी दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा उपाए सिर्फ दोस्त इसको यदि आप रात्री को अपने सारे ही काम से निव्रुत्त होगा जब विस्तर पर आप सोने के लिए जाते हैं लेटते हैं उस समय आपको ये दोस्त बोलने हैं इसका इतना जवर्जस्त चमतकारिक प्रभाव आपके जीवन में पढ़ेगा कि आप जो कोई चीज भी चाहते हैं वो सारी ही चीज आपको मिलने के लिए तत्पर जाएगे यदि आपको पैसा चाहिए यदि आपके पास में धनकी कमी है तो ऐसे संजोग बनने लग जाएंगे कि अपने आप वो कमी पूरी होने लग जाएगे कि किसी व्यक्ति या वस्तु को आप अत्यदिक चाहते हैं बहुत मन से चाहते हैं और बहुत दिनों से अथाग प्रयत्न करने के बाजूद आपको नहीं मिल पा रही है तो वह चीज भी आपको मिल जाएगी और यदि कुई कामकाज की तलास कर रहे हैं या कोई व्यक्ति आपको ज़्यादा परहसान कर रहा है तो देखते ही देखते वो आपकी जिन्दगी से दूर हो जाएगा कि आपका साथी कर्मचारी है आपके कम्पनी का भोस है या आपका आज पडोसी है तो देखते ही देखते आपसे दूर होने लग जाएगा इसे संजोग बन जाएंगे कि वो व्यक्ति स्वता आपसे दूर हो जाएगा कि अप सही हैं और वो नहा के दिए आपको परहसान कर रहा है तो आपसे वो काफी दूर चला जाएगा रात्री के समय आपको इसलिए कहर करना है ये सुपाय को कि रात्री के समय जब आप सारे ही काम से फुरसत हो गए हैं और विस्तर पर जब आप लेटे हैं उस समय आपके मन का जो भाव है उसको प्रगट करना है। देखें जो कोई भी वैट्ती, यदि किसी चीज को बहुत दिल से चाहता है, बहुत लंबे समय से चाहता है। то उसको ज्यादा वक्त नहीं रगता है उस चीज को अपने मन पटल के उपर लाने के लिए। तो जैसे ही आपके अंदर उसके भाव प्रकट होने लग जाएं आप इस सब्द को बोलने लग जाएं यदि आप चाहते हैं किसी अपने को अपने पास में लाना तो आपको कहना है क्लीम नमह यदि आप पेशों से संबंद दे कोई चीज चाहते हैं जैसे नोकरी चाहते हैं यदि कोई व्यक्ति आपको परेसान कर रहा है यदि आप उससे छुटकारा चाहते हैं तो आपको कहना है क्रीम नमह आप आराम से हाथ पेर इत्यादी दोकर स्वच्छो करके विस्तर पर लेट जाएं और जब तक आप सो न जाए तब तक आप इसको मन ही मन बोलते रहें नीद आ जाती है सो जाए गिंती लगाने की कोई आसकता नहीं है आपको जो चीज चाहिए उससे संबंदित बीज मंतर के साथ नमह बोलते जाएं बस आपको स्वतह वो चीज मिल जाएगी लगातार 21 दिन तक इस क्रिया को करें कितनी भी दुरलब क्यों चीज नहों लेकिन यदि आप उसको संपूर मन से चाहते हैं तो ऐसे संजोग बन ही जाएंगे कि वो चीज आपको मिल जाएं तो चलिए दोस्तों अभी इसी उपाई के साथ मुझे दिजिए विदा और आप लोग देखते रहें जीव प्रकास और अपने जीव में लावानुच होते रहें धन्यवाद